नमस्कार दोस्तों, welcome back to the channel. UPPCS CSAT का हमारा चौथा टेस्ट है, चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर्ण शब्द के लिए उपयुक्त नहीं होता? स्वर्ण का हमें एक तरह से जो उल्टा शब्द है वो बताना है, विपरीत शब्द। सोना, हेम, मतंग, कंचन, बताइए। सही उत्तर होगा मतंग। देखिए, स्वर्ण के लिए अनुप अनुपयुक्त शब्द है मतंग। स्वर्ण के पर्यायवाची हैं कनक, कुंदन, तपनीय, महारजत। और मतंग के पर्यायवाची कुछ हैं हाथी, गज, करी और नाग। अगला प्रश्न, सप्तरी सप्तद्वीप में हमें समास बताना है कौन सा है? तत्पुरुष, कर्मधारय, बहुव्रीहि या द्विगु, बताइए। आप साथ के साथ ये प्रश्न करते रहिए और स्कोर जरूर बताइए अपना लास्ट में कमेंट करके। इसका सही आंसर होगा द्विगु, डी आंसर। देखिए, सप्तऋषि, इसका जब हम विग्रह करेंगे तो ये बनेगा सात द्वीपों का समूह। सॉरी, सप्तद्वीप था, ऋषि नहीं, सात द्वीपों का समूह। और जहाँ पर समूह की बात आ जाए तो हम द्विगु समास लगाते हैं वहाँ पर। दूसरे समास को हम पढ़ लेते हैं, तत्पुरुष समास। जिस समाज में प्रथम पद गौण तथा उत्तर पद की प्रधानता हो, समास व्यक्त करते, करते वक्त बीच की विभक्ति का लोप हो जाए। जैसे यश को प्राप्त, यश प्राप्त, को का लोप हो गया। कर्मधारय समास, जिस समास में पूर्व पद विशेषण और उत्तर पद विशेष्य हो उसे कर्मधार कर्मधारय कहते हैं। जैसे काली मिर्च, जो पूर्व पद है विशेषण है जो कि काली है, और मिर्च विशेष्य है, काली है जो मिर्च। बहुव्रीहि समास में क्या होता है, जिस समास में दोनों पद प्रधान नहीं होते बल्कि दोनों पद मिलकर किसी अन्य विशेष अर्थ की ओर संकेत करते हैं, जैसे कि नीलकंठ, पीताम्बर। नीलकंठ यह मिलकर एक शिवजी जी को संकेत करते हैं उनकी तरफ। अगला प्रश्न, निर्णय लेने की गुंजाइश किसमें है? प्रबंध, संगठन, शासन प्रबंध या पर्यवेक्षण, बताइए। सही उत्तर होगा ए, प्रबंध में। जब प्रबंध होता है उसमें निर्णय लेने की क्षमता होती है। शैक्षणिक प्रबंधन का मुख्य कार्य शैक्षणिक संस्थान को अधिक प्रभावी और कुशल बनाना है। किसी भी संस्थान का प्रभावीशीलता लक्ष्यों की प्राप्ति, अपने लोगों के विकास, संस्थान के विकास, समुदाय पर प्रभाव के संदर्भ में मानी जाती है। निर्णय लेना प्रबंधन प्रक्रिया का दिल है।
आप ये पढ़ सकते हैं संस्थागत प्रबंधन चक्र, वीडियो को पॉज करके। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन प्रभावी संवाद के लिए अवरोध है? अवरोध हमें बताना है कौन कौन है। शारीरिक शोर, जी हाँ अवरोध बनेगा एक किसी संवाद करते समय अगर शारीरिक शोर है तो पक्का अवरोध बनेगा। शब्दार्थ शोर, जी हाँ। मनोवैज्ञानिक तो बनेगा ही, गैर शब्दार्थ ये नहीं बनेगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा B, one two and three. देखिए संवाद एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक जानकारी के आदान प्रदान को संदर्भित करता है। प्रभावी संवाद केवल तब होता है जब संग्रही उसका सटीक जानकारी या विचार को समझता है। प्रभावी संवाद के लिए अवरोध, शोर, कोई भी बाधा होती है संवाद को प्रभावकारिता को कम करती है, यह संवाद के लिए अवरोध के रूप में कार्य करती है। निम्न है, कौन कौन सी हैं? शारीरिक शोर, क्रियात्मक शोर, मनोवैज्ञानिक शोर, शब्दार्थ शोर, ये चार शोर हैं। अगला प्रश्न देखिए, हमें सूची गतिविधि और कार्य इनको सुमेल करना है। अशाब्दिक संचार, श्रवण, तद तदनुभूतिक संवाद या संचार के माध्यम से तनाव प्रबंधन। देखिए संचार संचार के माध्यम से तनाव प्रबंधन मिलेगा एक से, स्वयं में आत्मविश्वास को दर्शाता है। और अशाब्दिक संचार मिलेगा, व्यक्ति संचार के लिए अधिक स्थान ग्रहण करता है। श्रवण मिलेगा, सूचनाओं को समावेश करने में सहायता। और ये तदनुभूतिक संवाद मिलेगा चौथे नंबर से, दूसरे के दृष्टिकोण की स्थिति को देखना। तो हमारा ए दो से ए दो से मिल रहा है सिर्फ इसी में, ए हमारा, ये बी हमारा आंसर होगा। ये इसकी व्याख्या आप पढ़ सकते हैं। अशाब्दिक संचार, सुनना, सहानुभूति वार्तालाप और संचार के माध्यम से तनाव प्रबंधन। रीजनिंग और मैथ के प्रश्न। एक मेंढक जो है वो साढ़े चार मीटर गहरे कुएं में है, तीस सेंटीमीटर की छलांग वो लगाता है, लेकिन फिसलन के कारण हर छलांग के बाद, जैसे उसने तीस सेंटीमीटर की छलांग लगाई, फिसलन के कारण वह पंद्रह सेंटीमीटर नीचे खिसक जाता है, गिर जाता है। तो कितनी छलांगों में जो मेंढक है वो कुएं को से बाहर निकल जाएगा, हमें ये देखना है। चार पॉइंट पाँच मीटर का कुआँ है गहरा। देखिए कैसे करेंगे इस प्रश्न को। सेंटीमीटर में बात हो रही है, पहले हम इसको सेंटीमीटर में बदलेंगे तो ये आ जाएगा चार सौ पचास सेंटीमीटर का कुआँ। एक छलांग तीस सेंटी तीस सेंटीमीटर की एक छलांग मारता है, लेकिन उसी छलांग के बाद वह पंद्रह सेंटीमीटर नीचे भी फिसल जाता है। तो एक छलांग में टोटल डिस्टेंस कितना कवर करेगा वो, हम पंद्रह तीस पूरी में से जो पंद्रह नीचे खिसक गया उसको माइनस कर देंगे, तो एक छलांग में वो मतलब लास्ट में एक छलांग में उसने पंद्रह सेंटीमीटर ही डिस्टेंस कवर किया।
अब टोटल डिस्टेंस है इतना, तो अगर हम 450 से 15 को डिवाइड करें तो ये आएगा 30, पंद्रह तिया पैंतालीस। लेकिन यहाँ 30 छलांग आंसर नहीं है। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर है इस प्रश्न की मेन ट्रिक। आप अगर 28 छलांग लेके चलें, 28 को 15 से गुना करते हैं, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, बारह, पंद्रह दूनी तीस और बारह चार सौ बीस। अट्ठाईसवीं छलांग में जो मेंढक ने 420 मीटर दूरी तय कर ली, 420। उनतीसवीं छलांग में कितनी करेगा? एक छलांग में कितना करता है? 15 करता है एक छलांग में। लेकिन जब वो पहली छलांग लेता है, 30 सेंटीमीटर की छलांग लेता है, उसके बाद वो 15 सेंटीमीटर नीचे आता है। देखिए यहाँ 420 हो चुका था, जब उनतीसवीं छलांग मारेगा तो पहले तो 30 मीटर चलेगा ऊपर, 30 सेंटीमीटर। जैसे ही 30 सेंटीमीटर चला, ये ऑलरेडी बाहर आ चुका है, 450 यहाँ पर हो गया कवर, 450 ही हमारा कुआँ था। तो उसे तीसरी छलांग लगाने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि वो बाहर आ ही गया तो नीचे क्या फिसलेगा। 450 का तो कुआँ ही था, 450 सेंटीमीटर का। 420 उसके 28वें छलांग में हो गए थे, उनतीसवीं छलांग में सीधा उसने 30 की छलांग मारी पहले, तो 450 उसने कवर कर लिया। ये अच्छा प्रश्न है, इसको समझना है तो एक बार दोबारा देख लेना, समझ आ जाएगा आपको। चार क्रमागत संख्याएँ इस प्रकार हैं, सम संख्याएँ हैं, पहली बात सम संख्याएँ हैं और क्रमागत हैं। इस प्रकार है कि अंतिम और पहली संख्या का औसत 11 है, दूसरी और तीसरी संख्या के बीच का अंतर बताना है। देखिए अंतर बताना है हमें, तो हमें औसत की ज़रूरत ही नहीं है, हमें पहले ही पता है कि क्रमागत सम संख्याएँ हैं उनके बीच का अंतर क्या होगा, दो ही होगा। जैसे क्रमागत सम संख्याएँ हम लिखे दो, चार, छः और आठ, इन सब के बीच का अंतर कितना है, दो दो तो है सबका। तो सम संख्याएँ बता दिया, क्रमागत बता दिया, तो अंतर तो हमें पहले ही पता है दो आएगा। लेकिन अगर हमें फिर भी करना है तो यहाँ बता रहा है अंतिम और पहली संख्या का जो औसत है वो ग्यारह है। सम संख्या को लिखने का तरीका क्या होता है, टू एक्स, क्योंकि सम संख्या वही होती है जो दो से भाग हो जाए, टू एक्स, फिर उससे अगली होगी टू एक्स प्लस टू, उससे अगली होगी टू एक्स प्लस फोर और उससे अगली होगी टू एक्स प्लस सिक्स। अब उसने पहली और अंतिम की औसत बता दी, औसत निकालते हैं हम, two x plus two x plus three six divide by two, divide by two करके औसत निकालते हैं, एक संख्या ये, एक संख्या ये, दो संख्याओं की औसत कैसे निकालते हैं, डिवाइड बाय टू करके। ये कितनी थी, ग्यारह। अगर हम यहाँ से टू एक्स टू टू और टू कॉमन लें तो यहाँ पर बन जाएगा x plus x plus three is equal to eleven और two x is equal to क्या बन जाएगा, Two x is equal to eleven minus three यानी कि आठ, यानी एक्स की वैल्यू आ गई हमारी चार। एक्स की वैल्यू चार आ गई, हम यहाँ रखेंगे तो टू एक्स यानी आठ, ये संख्या बनेगी आठ, ये वाली संख्या बनेगी टू एक्स प्लस दो यानी आठ प्लस दो दस, ये वाली संख्या बनेगी आठ प्लस चार बारह, और ये वाली संख्या बनेगी चौदह। देखिए आठ और चौदह बाईस, और इसकी एवरेज आ रही है ग्यारह, जी हाँ पहली कंडीशन सेटिस्फाई। और अगर दस, बारह में से दस घटाएंगे तो अंतर क्या आ रहा है दो, बी हमारा आंसर हो जाएगा। ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है। ये वाला जो हमने किया two x, two x plus two, two x plus four, two x plus six, ये सम संख्याओं के लिए यूज़ होता है। अगला प्रश्न, 200 मीटर 300 मीटर की लंबाई वाली दो ट्रेनें हैं, क्रमशः 60 किलोमीटर प्रति घंटा और 48 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से समान दिशा में चल रही हैं। ये इंपॉर्टेंट है, किस दिशा में चल रही हैं, समान दिशा में। ट्रेन ये भी और ये भी समान दिशा में चल रही है। एक दूसरे को पार कितने समय में करेंगी? देखिए पार तब करेगी जब कोई ना कोई एक ट्रेन आगे निकल जाएगी। वो हमें पता है 60 किलोमीटर वाली आगे निकलेगी। मान लीजिए 60 किलोमीटर वाली है, ये 48 किलोमीटर वाली है। अब ये दोनों एक ही एक ही डायरेक्शन में चल रही है, तो सेम डायरेक्शन में चलने पर इनकी जो गति है वो घट जाती है, यानी इनकी जो रिलेटिव गति है वो कितनी आई, अठारह बनी, अठारह बनी नहीं बारह। जो इनकी रिलेटिव गति है वो कितनी बनी, बारह। डिस्टेंस इनको कितना कवर करना है, मान लीजिए ये 200 मीटर की थी, ये 300 मीटर की, तो डिस्टेंस तो उतना ही कवर करेंगे ना, इनको एक दूसरे को पार करना है। मतलब अगर ये तेज़ चल रही है तो इसको पहले इसको पार करना पड़ेगा और इसके लास्ट वाले एंड को भी खुद को पार करना पड़ेगा, यानी टोटल डिस्टेंस 300 प्लस 200 500 मीटर बनेगा, 500 मीटर। देखिए एक ट्रेन ये चल रही है और एक, एक ट्रेन मान लेते हैं ये है, जब ये इसको पार करेगी, एक मिनट, एक ट्रेन है ये और एक ट्रेन हम यहीं से ले लेते हैं यहाँ पे, ये अब पार करने की स्थिति में है, तो जब ये पार करेगी तो ये वाला एंड पहले आगे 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 यहाँ पर आएगा और ये वाला एंड यहाँ पर आ जाएगा। मतलब उसने कितनी, ये वाली दूरी की 300, और फिर इस ये वाला एंड भी तो जब यहाँ पहुँच जाएगा तभी तो ये पार माना जाएगा कि इसको पार कर गई, तो ये ट्रेन खुद की भी डिस्टेंस को दूरी चलेगी, यानी 200, ये वाली 200 दूरी और चलेगी, टोटल डिस्टेंस 500 बनेगा। टोटल डिस्टेंस बना हमारा 500 मीटर डिवाइड बाय इनकी गति कितनी थी, 60 में से अड़तालीस गए 12 गुना ये किलोमीटर घंटे में थी और ये मीटर में है, तो हम इसको सेकंड में और मीटर में काट लेंगे। हज़ार यहाँ आ जाएगा, 3600 यहाँ पर आ जाएगा, दो जीरो से दो जीरो, बारह तिया छत्तीस, पाँच दूनी दस और ये सौ, फिर जाएगा ये पचास पे, ये बन जाएगा डेढ़ सौ सेकंड। सेकंड में बदला था डेढ़ सौ सेकंड, यानी दो मिनट की एक सौ बीस, यानी दो मिनट और तीस सेकंड। कहाँ पर हमारा आंसर है? दो मिनट तीस सेकंड हमारा ए आंसर होगा। आशा करता हूँ आपको समझ आया होगा। अगला प्रश्न, एक दुकानदार है, अड़तालीस सौ रुपये में उनतालीस सौ रुपये किसी वस्तु का अंकित मूल्य है, तेईस प्रतिशत की उसको छूट दी और फिर भी उसको साठ रुपये का लाभ प्राप्त हुआ। हमें उसका क्रय मूल्य बताना है कितना है। देखिए पैंतालीस सौ रुपये अंकित मूल्य था, तेईस प्रतिशत की छूट दे दी, तो अगर हम हम इसको दो तरीके से करते हैं तो तेईस प्रतिशत निकाल के इसमें से माइनस करें, या फिर हम सौ में से तेईस प्रतिशत पहले ही निकाल लेते हैं, तो ये बनता है सतहत्तर प्रतिशत, यानी उसने इसके सतहत्तर प्रतिशत पर यह चीज़ बेची। पैंतालीस सौ का सतहत्तर प्रतिशत क्या आएगा बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो कटेंगी, पैंतालीस गुना पैंतालीस ये सतहत्तर करेंगे तो पैंतालीस गुना सतहत्तर, सत पंजे पैंतीस तीन, सत चौके अट्ठाईस और तीन इकतीस, पाँच एक तीन, पाँच पाँच और एक छः, चार तीन, ये बनेगी थ्री फोर सिक्स फाइव। चौंतीस सौ पैंसठ रुपये में उसने वो चीज़ बेची। तेईस प्रतिशत का डिस्काउंट दिया था तो हमने सौ प्रतिशत में से तेईस प्रतिशत पहले ही घटाकर सतहत्तर प्रतिशत निकाल लिया और इसका सतहत्तर प्रतिशत आया ये। इतने पर बेचने पर भी क्या कह रहा है, उसको छः सौ रुपये का लाभ हुआ। तो हम क्रय मूल्य कैसे निकालेंगे? विक्रय मूल्य में से लाभ घटाकर। विक्रय मूल्य में से अगर हम लाभ घटाएं तो ये बनेगा पैंसठ, ऐसे ही आ जाएगा। चौंतीस में से छः गए अट्ठाईस, अट्ठाईस सौ पैंसठ हमारा आंसर होगा। कहाँ पर है? बी हमारा आंसर है अट्ठाईस सौ पैंसठ। ये इसकी व्याख्या आप पढ़ सकते हैं। देखिए x divide by y, y divide by x ये है, एक्स और वाई की वैल्यू दी है, हमें ये निकालना है। हम प्रश्न के हिसाब से चलते हैं, ये चलते हैं x divide by y minus y divide by x is equal to five divide by six. देखिए यहाँ एलसीएम ले लेंगे हम इनका, एक्स वाई एलसीएम आ जाएगा, फिर वाई यहाँ पर है तो ये वाला एक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ पर एक्स स्क्वायर आ जाएगा माइनस, यहाँ पर एक्स है तो ये वाला वाई इस वाले वाई से मल्टीप्लाई हो जाएगा, वाई स्क्वायर आ जाएगा is equal to five by six. तो यहाँ पर अगर हम इसको इधर ले जाएँ तो आएगा x square minus y square is equal to five by six into x y. X y की वैल्यू क्या दे रखी है हमें, ट्वेंटी फोर। अगर हम इसकी वैल्यू चौबीस रखें, चार छः से चार बार कट जाएगी, तो ये वैल्यू आ गई पाँच चौका बीस। X square minus y square की वैल्यू आ गई बीस। मैं लिखता हूँ एक मिनट, X square minus Y square की वैल्यू आ गई बीस। यहाँ तक समझ आया, कोई दिक्कत नहीं। अब हमें निकालना है एक्स की चार और वाई की चार। हमें पास, हमारे पास तो स्क्वायर स्क्वायर की है, दो एक्स की दो और वाई की दो की वैल्यू है। हमें चार निकालना है यहाँ पर, तो हम इसका एक और बार स्क्वायर कर देंगे। तो अगर हम X square minus Y square का स्क्वायर करें दोनों तरफ तो बीस का भी स्क्वायर हो जाएगा। इसका फॉर्मूला खोलते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर का, यानी एक्स की चार माइनस प्लस वाई की चार माइनस टू एक्स की दो वाई की दो। ये फॉर्मूला शायद आशा करता हूँ आपको पता होगा। ए माइनस बी का whole square A square plus B square minus two A B, यह फॉर्मूला लगा है यहाँ पर। ए यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, बी यहाँ पर वाई स्क्वायर है, और बीस का स्क्वायर करेंगे तो चार सौ। हमें इसी की तो वैल्यू चाहिए थी, तो इसको यहाँ रख लेते हैं, एक्स की चार जमा वाई की चार बराबर चार सौ जमा, ये यहाँ पर माइनस का है, उधर जाके प्लस का हो जाएगा, जमा दो गुना, देखिए एक्स वाई की वैल्यू क्या थी चौबीस, और ये क्या है एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर, यानी एक्स और वाई दोनों का स्क्वायर, यानी यहाँ पर आ जाएगा चौबीस का स्क्वायर, ये आ जाएगा चार सौ जमा दो गुना चौबीस का स्क्वायर होता है कितना पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ छिहत्तर। अगर इसको करें, सॉरी स्पेस कम है, चार सौ जमा दो छिके बारह, एक दो सत्ते चौदह और एक पंद्रह, एक दो पंजे दस और एक ग्यारह, ग्यारह सौ छप्पन। तो ये बना छप्पन पाँच और पंद्रह सौ छप्पन हमारा आंसर आया, पंद्रह सौ छप्पन। एक मिनट, कहीं पे मिस्टेक हुई है क्या? हाँ, यहाँ गलत गुणा करने में गलती हुई, दो छिक्के बारह, यहाँ पर दो आएगा, छप्पन नहीं आएगा, बावन आएगा, पंद्रह सौ बावन, डी हमारा आंसर होगा। अगला प्रश्न, ये इसकी अगर आपको देखना है तो ये इसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, देख सकते हैं, ये लास्ट में आंसर आया। दो गोल, दो गोले हैं, आयतन का अनुपात है एक बटे आठ, हमें उनके क्षेत्रफल का, सतह क्षेत्रफल सरफेस एरिया का अनुपात निकालना है। आयतन का फॉर्मूला देखते हैं, दो गोले हैं, देखिए एक का एक आया, एक का आठ आया, और जाहिर सी बात है एक की रेडियस ज़्यादा होगी, एक की रेडियस जो त्रिज्या है वो कम होगी। मैं मान लेता हूँ दो गोले हैं तो एक की आर वन है, एक की are to है, रेडियस हमने ये दो मान ली। तो आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, चार बटे तीन पाई पहले का R one cube divide by चार बटे तीन पाई दूसरे का are to cube. ये रेशो कितना है एक बटे आठ, कोई समस्या नहीं, चार बटे तीन पाई चार बटे तीन पाई कट गया।
आर वन बटे are to का होल क्यूब किसके बराबर आ गया? क्यूब है दोनों का तो होल क्यूब हो जाएगा एक बटे, देखिए ये क्या होता है आठ, दो का क्यूब दो, दो गुना दो गुना दो आठ बनेगा, तो एक बटे दो का भी क्यूब आ जाएगा, क्यूब से क्यूब की वैल्यू कट जाएगी। तो हमारे पास आर वन बटे are to क्या आया एक बटे दो, ये आप लिख लो, आर वन बटे are to आया एक बटे दो, आर वन बटे are to आया एक बटे दो। हमें सरफेस एरिया निकालना है, सरफेस एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर, यहाँ आर वन बन जाएगा four pi R two square, यह फॉर्मूला होता है सरफेस एरिया का, फोर पाई से फोर पाई दोबारा कट जाएगा। देखिए R one upon R two, R one upon R two का होल स्क्वायर बना, R one upon R two की वैल्यू क्या थी एक बटे दो, यानी ए एक बटे चार बन जाएगी, बी हमारा आंसर हो जाएगा। ये इसकी क्रम वाइज दिया गया है, स्टेप टू स्टेप। देखिए तीन पासे हैं, तीन पासे हैं, एक साथ उछाला गया है, चार का योगफल हमें निकालना है कि उनको जब, जैसे तीन पासे हैं, तीन डाइस हैं हमारे पास, ये तीन डाइस हैं, आपको पता है डाइस में एक से छः तक अंक होते हैं, एक से छः तक अंक है, तो यहाँ पर भी कुछ ना कुछ अंक आएगा, यहाँ पर भी कुछ ना कुछ आएगा, यहाँ भी कुछ ना कुछ आएगा। क्वेश्चन में कह रहा है कि इन तीनों को मिलाकर चार बनना चाहिए, यानी चार कैसे बनेगा, मान लो यहाँ पर एक आया, यहाँ पर भी एक आया, एक और एक दो, तो यहाँ पर क्या आना चाहिए दो, तभी तो चार योगफल बना इनका, ठीक है। हमें इसकी संभावना बतानी है कितनी, संभावना बताने के ये प्रश्न प्रोबेबिलिटी का है, कैसे करते हैं, पहले हम निकालते हैं टोटल केस कितने होंगे। देखिए एक बार इसको घुमाने से जो डाइस होता है हमारा, एक बार करने से हमारे पास छः पॉसिबिलिटी बनती हैं, क्योंकि एक दो तीन चार पाँच और छः, इनमें से कुछ भी आ सकता है। तो ये कितने डाइस हैं तीन, तो तीन, तीन बार तीनों को उछालने पर क्या बनेगा छः की पावर तीन, जी हाँ छः की पावर तीन। अगर दो होते तो छः की पावर दो, चार होते छः की पावर चार, यहाँ तीन है तो छः की पावर तीन, इतने हमारे पास टोटल केस बनेंगे। छः की पावर तीन बनेगा छत्तीस गुना छः, यानी छः छः छत्तीस और छः तीन अट्ठारह और तीन इक्कीस, दो सौ सोलह, दो सौ सोलह बने टोटल केस, टोटल केस। अब हमें चाहिए चार का योगफल। देखिए एक केस तो मैंने यही बता दिया, एक एक और दो। दूसरा केस बनेगा क्या बनेगा, यहाँ पर एक मान लेते हैं, यहाँ पर आया दो और यहाँ पर क्या आना चाहिए फिर एक, क्योंकि एक दो एक ये भी चार बना। तीसरा केस क्या बनेगा, यहाँ पर एक की जगह अब की बार दो आ जाएगा, यहाँ पर एक, यहाँ पर एक, ये भी दो और एक तीन और तीन और एक चार, चार बना। इसके अलावा और कोई केस नहीं बनता, ये तीन ही केस बनते हैं जहाँ पर चार का योगफल बनता है। आप ट्राई कर सकते हैं, कोई भी, कोई भी केस नहीं बनता इसके अलावा। तो हमारे पास जो संभावित केस बने हैं वो हमारे कितने हैं, तीन, और टोटल कितने थे? टोटल 216। डिवाइड कर देंगे तो तीन सत्ते इक्कीस, तीन दूनी छः, एक बटे बहत्तर हमारा आंसर हो जाएगा प्रोबेबिलिटी का, एक बटे बहत्तर। आशा करता हूँ आपको समझ आया होगा। टोटल ये बने थे, संभावित ये तीन बने थे, तीन केस मैंने बना के दिखा दिए, तो तीन बटे टोटल हमारा आंसर हो जाएगा। ये इसकी व्याख्या है। यदि बीस x is equal to nine y square plus y one और वाई की वैल्यू हमें दे दी तो एक्स और वाई की, अरे बहुत ईजी है। तो देखिए हम यहाँ लिखते हैं, यह है बीस x is equal to nine y square plus one, y की वैल्यू एक है तो हम यहाँ पर अगर वाई की वैल्यू एक रखें तो नाइन नाइनटीन वाई एक का स्क्वायर तो एक ही बनेगा जमा एक, यानी आ जाएगा बीस एक्स बराबर बीस, यानी एक्स की वैल्यू क्या आ गई एक, एक्स की वैल्यू एक आ गई, वाई की वैल्यू क्या थी एक, तो एक्स प्लस वाई क्या होगा हमारा दो, सी हमारा आंसर हो जाएगा। सीधा बस वाई की वैल्यू यहाँ रखनी थी। ये कैसे किया है, ऐसे ही किया इसने। इस श्रृंखला में हमें गलत संख्या ज्ञात करनी है, कौन सी है। देख हम इसमें पैटर्न पकड़ना है और कुछ नहीं है, इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। छत्तीस और पचास, देखिए इस, इस अगर हम इसका डिफरेंस देखें तो कितना आएगा सात, जी हाँ सत्रह में से दस गए सात। इनका डिफरेंस अगर हम देखें तो कितना बनेगा, ये बनेगा नौ। इनका डिफरेंस अगर देखें तो ये बन रहा है दस, इनका देखें तो बन रहा है चौदह। देखिए सात तक तो ठीक था, सात सही था बना, नौ भी सही बना, तो देखा हमने पैटर्न पकड़ लिया, ये क्या बन रहे हैं, विषम संख्याएं बन रही हैं, सात नौ, और वो भी लगातार। यहाँ सात बनी, यहाँ नौ बनी, यहाँ दस की जगह क्या बननी चाहिए थी ग्यारह, और यहाँ चौदह की जगह बननी चाहिए थी तेरह। तो हमें हमारा कहाँ पर गलती है, यहाँ तो हो नहीं सकती क्योंकि छब्बीस में से सत्रह जाने पर नौ बना, लेकिन छत्तीस में से छब्बीस जाने पर यहाँ दस बना था, तो हमारा यहाँ पर ये गलती है पक्का, क्योंकि यहाँ पर सैंतीस आएगा छत्तीस की जगह। जब सैंतीस आएगा तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली ग्यारह बन जाएगी, ठीक हो जाएगी, सात नौ ग्यारह। और अगला देखते हैं हम, पचास में से सैंतीस गए तेरह, जी हाँ यहाँ भी तेरह बन रही है, तो हमारा डी छत्तीस आंसर होगा, छत्तीसवां गलत है, छत्तीस जो संख्या है वो गलत है, उसकी जगह सैंतीस आएगा। ये दी गई है इसकी व्याख्या। किस प्रकार के संचार में सूचना पदानुक्रम के निचले स्तर के से ऊपरी स्तर तक प्रभावित होती है? देखिए सूचना जो है निचले स्तर से ऊपरी स्तर पर प्रभावित, इष्टतम अपवर्ड, जी हाँ इसका नाम भी बता रहा है अपवर्ड कम्युनिकेशन, नीचे की ओर पार्श्व नहीं, बी हमारा आंसर होगा नीचे से ऊपर की ओर सूचना जा रही है। अगला प्रश्न, यह आप पढ़ सकते हैं इसकी व्याख्या।
इस श्रृंखला में आगे की संख्या हमें बतानी है क्या बनेगी। तीन, इक्कीस, बयालीस, देखिए पैटर्न पकड़ना है, तीन, इक्कीस, बयालीस, टू नाइन्टी फोर और खाली खाली स्थान। तीन सत्ते इक्कीस, देखिए गुना सात करके आया, इक्कीस दूनी बयालीस, ओके गुना दो, ये गुना करने पर आएगा सात, जी हाँ सात दूनी चौदह, सात चौके अट्ठाईस और एक उनतीस बन रहा है। तो यहाँ पर क्या बनेगा, सात गुना फिर दो गुना फिर सात गुना फिर यानी यहाँ पर दो गुना करके यहाँ पर जो संख्या आएगी वो आएगी। इसको दो से गुना करेंगे तो दो चौके आठ, दो नी में अट्ठारह, एक, दो दूनी चार और एक पाँच, फाइव एट एट, ए हमारा आंसर हो जाएगा फाइव एट एट। ये पैटर्न था हमारा। अगला प्रश्न, छह व्यक्ति हैं A B C D E F, समान पंक्ति में बैठे हैं, उत्तर की ओर इनका मुंह है। एफ के ठीक बाएं कौन है हमें यह बताना है। ये अगर एफ यहाँ पर है इसके बाएं में कौन बनेगा। ए सी के दाएं ओर से चौथे स्थान पर है। देखें अगर हम यहाँ पर सी लिखते हैं तो ए इसके दाएं चौथे स्थान पर, एक दो तीन, यहाँ पर ए है चौथे स्थान पर, ठीक है। डी जो है ए के ठीक दाईं ओर है, डी यहाँ पर बैठ गया। अब देखिए कमाल की बात, छः बंदे थे और हमारे छः स्टेप ये पूरे हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, छः ही जगह बन गई। ई और एफ निकटतम पड़ोसी नहीं है, इसका मतलब क्या है कि यहाँ इन दोनों की जगह पे ई एफ नहीं आएगा, इन दोनों की जगह पर भी ई एफ नहीं आएगा, ई और एफ इकट्ठे आ ही नहीं सकते। अभी भी हमारा आंसर नहीं निकला है, हमें बताना है एफ के ठीक बाएं कौन बैठा है। सी एफ का पड़ोसी नहीं है। देखिए अगर सी एफ का पड़ोसी नहीं है तो सी पक्का ई का पड़ोसी होगा, क्योंकि या तो यहाँ पर ई को ई और एफ को आना था या फिर यहाँ पर ई और एफ में से कोई एक आना था। अब एफ यहाँ नहीं आ सकता तो सी आएगा, और ई और एफ साथ में नहीं हो सकते तो एफ यहाँ पर बनेगा। ये दूसरी इससे स्टेटमेंट से बचा क्या, बी, बी इनके बीच में आ जाएगा। अब हमें बताना है एफ के ठीक बाईं ओर कौन बैठा है, बी बैठा है। लेकिन हमें यह नहीं बताना कि कौन बैठा है, हमें बताना है कि कितने स्टेटमेंट थे वो जो पर्याप्त थे हमें ये पता करने के लिए। देखिए पहले पहले से हमें सिर्फ सी और ए डी के बारे में पता चला था, दूसरे से ई और एफ के बारे में तो पता चला था, लेकिन ये नहीं पता था कि ई और एफ बैठे कहाँ हैं। ये हमें कहाँ से पता चला, तीसरी स्टेटमेंट से कि सी के पास एफ नहीं है तो सी के पास ई बनेगा। तो हमें तीनों सभी कथनों की आवश्यकता पड़ी, तो डी हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। ये समीकरण है, इसका हमें उत्तर बताना है, तो बहुत ही आसान प्रश्न है। छः सात सौ इकसठ माइनस, सबसे पहले डिवाइड हम करते हैं तो डिवाइड करेंगे तो ये बनेगा तिरसठ, और फिर गुना करेंगे तो माइनस तेरह छिक्का अठहत्तर। अब हम प्लस कर लेते हैं, पाँच और एक छः, छः सात और छः तेरह, तेरह सौ छियासठ माइनस आठ और तीन ग्यारह, एक एक सौ इकतालीस, ये बनेगा पाँच दो दो एक, बारह सौ पच्चीस हमारा आंसर हो जाएगा सी। आई होप आपको समझ आया होगा। अगला प्रश्न, उमेश सतीश से लंबा है, सुरेश नीरज से छोटा है, लेकिन उमेश से लंबा है। देखिए हम देखते हैं, ये उमेश है, ये सतीश से लंबा है, ओके। सुरेश नीरज से छोटा है, तो अगर ये सुरेश आया यहाँ पर तो यह नीरज से छोटा है, लेकिन उमेश से लंबा है। नीरज से छोटा है सुरेश, लेकिन यह उमेश से लंबा है, यानी अगर हम इधर करें तो यहाँ पर उमेश आएगा। एक, एक बार हम इसका क्रम बना लेते हैं। देखिए यहाँ सबसे बड़ा कौन दिख रहा है हमें, नीरज, इस लाइन में, तो हम नीरज बना लेते हैं। फिर उसके बाद आएगा सुरेश, उसके बाद आएगा उमेश, और पहली लाइन में क्या था, उमेश सुरेश से बड़ा था, यानी इस उमेश से छोटा है ये सतीश। तो हमें सबसे लंबा बताना है, सबसे लंबा नीरज हो जाएगा, ये हमारा आंसर होगा। इसी लाइन से हमें पता चल गया था सबसे लंबा नीरज है साइन से। अगला प्रश्न, संवाद, संवाद की शब्दार्थ बाधा कब अंतर्निहित होती है? शब्दार्थ बाधा बतानी है हमें। जब श्रोता तक पहुंचने से पहले सिग्नल खो जाते हैं, जब श्रोता तक प्रेषित संवेद अस्पष्ट हो, जब श्रोता का ध्यान हटा दिया जाए, जब श्रोता संदेश का अर्थ नहीं समझता। जी हाँ, डी हमारा आंसर होगा। शब्दार्थ, शब्दार्थ में क्या अर्थ आ रहा है ना, तो जब श्रोता अर्थ नहीं समझेगा तभी तो शब्दार्थ बाधा बनेगी। तो दोस्तों ये था आज का हमारा लास्ट प्रश्न। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। धन्यवाद।